नमस्कार और आदाब। सनीचर आज जनवरी के 8 तारीख 2022 है। Saat Din के खबरें आपके लिए पेश होगा। प्रोग्राम Saat Din आपके लिए पेश होगा। लेकिन शुरुआत करने से पहले सबसे पहले हर एक को नए साल के ढेर सारे शुभकामनाएं, मुबारकबादी और बधाइयाँ देती हूँ। ये नए साल 2022 2022 के वास्ते पहला प्रोग्राम Saat Din है। मालती द्वारका सिंह ये नया एडमिनिस्ट्रेटर जनरल है और ये है Bureau voor de Staatsschuld का। पिछला जो एडमिनिस्ट्रेटर जनरल था, इनका जो वहाँ पर समय था कॉन्ट्रैक्ट का गुजर गया है, तो नया एडमिनिस्ट्रेटर जनरल जो है इनको यहाँ पर अब ठहराया गया है मालती द्वारका सिंह को। द्वारका सिंह जो है ये अपने करियर में काफ़ी तजुर्बा प्राप्त किए हैं। Bureau voor de Staatsschuld के पास यहाँ पर काम किए हैं, प्लान ब्यूरो में और भी Vereniging Surinaams Bedrijfsleven का वो कभी voorzitter थी। मालती द्वारका सिंह जो है ये अब नया एडमिनिस्ट्रेटर जनरल है Bureau voor de Staatsschuld का और ये है जनवरी के 3 तारीख 3 जनवरी से। मिनिस्टर अमर रामाधीन Volksgezondheid का मिनिस्टर है। इनको थोड़ा बहुत यकीन है या ज़्यादा यकीन है कि हमारा देश Suriname देश ये vijfde golf की ओर जा रहे हैं। कोविड के बारे में हम बात कर रहे हैं, लगभग vijfde golf आ गया है और वो इसलिए क्योंकि besmettingen जो है दिन पे दिन फिर से बढ़ता जा रहा है। ये besmetting बढ़ता जा रहा है, लेकिन अभी ये वो नहीं कह सकते हैं कि Suriname देश में नया variant Omicron आ चुका है या नहीं। पिछले हफ्ता शनिचर को कुछ टेस्ट लिया गया है और ये जो टेस्ट है ये भेजा गया है विदेश। इसका uitslag अभी तक नहीं आई है। Uitslag के इंतज़ार में है Volksgezondheid। अगर आ जाएगा तो ये पूरा तौर से पता चल जाएगा कि ये Omicron variant Suriname देश में है या नहीं। दूसरा बात जो मिनिस्टर अमन रामाधीन ने बताई है वो ये है क्योंकि ये कोविड इतना ज़्यादा फैल रहा है, जोर तोड़ से besmettingen ज़्यादा हो रहा है, तो मुमकिन ये भी है कि ये Omicron variant ही है। लेकिन ऑफिशियल खबर विदेश से आएगा जब ये टेस्ट हो जाएगा। बहुत से ऐसे नौजवान लोग जो है ये आखिरी हफ्ता दिसंबर से और इस साल में, नए साल में ये सब जाते हैं swablocaties पर स्वैब करने के वास्ते जब इन लोगों के griepverschijnselen रहता है।
ये भी कहा गया है कि काफ़ी जश्न करने के बाद अब जब लोग बीमार होते हैं तो जाते हैं स्वैब करने के वास्ते। ऐसे में ये BOG के जो स्वैब पोस्ट है और RGD पोलीक्लिनिकन के स्वैब पोस्ट जो है, यहाँ पर इतना भीड़ रहता है, ज़्यादा लंबा लाइन रखता है कि यहाँ का पर्सोनेल जो है मामला संभाल नहीं पाते हैं, क्योंकि ज़्यादा दबाव आए हैं इन लोगों के dienstverlening पर। इसलिए यह फैसला लिया गया है वानिका ज़ीकेनहाउस जो है यहाँ पर फिर से स्वैब करने के लिए लोगों को मौका देने को, तो यहाँ का स्वैब पोस्ट जो है फिर से खोला गया है जनता के वास्ते। वैसे ये भी कहा गया है OMT, outbreak management team से बातचीत करने के बाद कि स्कूल जो है खोला जाएगा और ऐसा हुआ है सुक जनवरी के 7 तारीख से। पिछले golven जब आए थे तो ये राय दिया गया था आउटब्रेक मैनेजमेंट टीम के ज़रिए स्कूल बंद रखने को। लोग ये उम्मीद भी किए थे कि स्कूल जो है ये जारी नहीं होगा, 7 तारीख को नहीं खोला जाएगा, लेकिन ऐसा किया गया है, ऐसा हुआ है, पढ़ाई जारी हुआ है सुक जनवरी के 7 तारीख से। इसमें हम ये बात बता दें कि मिनिस्टर अमर रामादीन कहते हैं कि ये साबित हुआ है कि जिनके उम्र 12 साल से है, इन लोगों को ये जो कोविड besmetting है ज़्यादा तौर पर नहीं होता है, और अगर होता भी है तो milde verschijnselen रहता है और लोग जल्द ही ठीक हो जाते हैं, फिर तंदुरुस्त हो जाते हैं। इसलिए leerkrachten जो है इन लोगों को पुकार किया जाता है जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि leerkrachten तो volwassen है, तो इन लोगों से गुजारिश किया जाता है जितना ज़्यादा हो सके जाकर vaccineer करने के वास्ते। रामादीन ये भी बताए है कि इस वक्त जो इन्फ्लुएंजा यानी griepvirus चल रहा है, मुमकिन है ये कोविड नहीं है लोगों को, और इस साल के इस समय के वास्ते, इन महीनों के वास्ते ये आम बात है, क्योंकि हमेशा इस समय लोगों को ये griep होता है। तो ये हो सकता है कि आपको griepverschijnselen है, griep है, बुखार, सर्दी इत्यादि है, लेकिन आपको कोविड नहीं है। लेकिन तो भी आपसे कहा जाता है कि मुहाना regels पर आपको गौर करना है। सभी जो कोविड regels है इस पर आपको गौर करना बहुत ज़रूरी है। ये griep जो है ये कई गुना, ये कोविड-19 जो है, जो इन्फ्लुएंजा या आम griep के बारे में हम बात करते हैं, ये कोविड अगर vergelijk किया जाए तो ये इस griep से कई गुना और ख़तरनाक है। इसलिए आपसे कहा जाता है कि ये मुहाना regels पर ज़रूर आप गौर कीजिए। वैसे हम आपको ये भी बता दें, मिनिस्टर रामादीन ने बताए है कि vierde golf में जो sneltesten Suriname देश को donatie के तौर पर मिला था, ये लगभग 200,000 sneltesten था, लगभग ख़त्म हो गया है। 20,000 से कम sneltesten जो है ये अभी बाकी है, और अगर इस तरह से लोग जाएंगे स्वैब करने के वास्ते इतना ज़्यादा तादाद में, तो कुछ ही समय के अंदर ये भी ख़त्म हो जाएगा। Suriname के पास दो चारा है।
एक है कि हम ये जो donatie फिर से मांग करें स्वैब टेस्टिंग के वास्ते, ये sneltesten का donatie फिर से विदेश से हम मांग करें या ये जो स्नेल टेस्ट है खुद Suriname देश खरीद सकता है। तो इस बारे में मिनिस्टर आगे जानकारी देगा कि क्या होगा अगर ये स्नेल टेस्ट Suriname देश में ख़त्म हो जाएगा। Panamese Luchtvaartmaatschappij Copa Airlines जो है अपना हफ्तावार उड़ान Suriname तक फिर से जारी किए हैं। 18 महीने उड़ान नहीं करने के बाद, 18 महीने के बाद बीते हुए बुध को पहले मतवा, फिर 18 महीने के बाद ये कोपा एयरलाइंस का फ्लाइट जो है ये आकर उतरे हैं योहान आदोल्फ पेंगल इंटरनेशनल लुख्तहाफन संदरे पर। ये कोपा एयरलाइंस जो है यहाँ Suriname देश में लाने से, यहाँ पर उड़ान करने से यात्रियों जो है, टूरिस्ट जो है, इन लोगों को और मौका है और, और मौका है और देशों देखने के लिए और देशों तक सफ़र करने के वास्ते। हफ्ता में दो बार बुध और शनिचर को ये सब rechtstreeks उड़ान करेंगे Suriname देश से पनामा और vice versa. Panama में जो passagiers जाएगा वहाँ से 80 अनेक bestemming, 80 अनेक देशों तक लोग उड़ान कर सकते हैं ये कोपा एयरलाइंस के साथ में। कोपा एयरलाइंस जो है यात्रियों के साथ उड़ान करते हैं नॉर्थ, मिडल और साउथ अमेरिका तक। कोपा एरलाइंस जो है एक बड़ा खिलाड़ी है Luchtvaart sector के अंदर अमेरिका में और पनामा को लोग इस्तेमाल करते हैं tussenstop के तौर पर। हम आपको ये भी बात बता दें कि ये जो कोपा एयरलाइंस है ये सब सालाना लगभग 14 मिलियन passagiers को vervoer करते हैं। मतलब सालाना op jaarbasis 14 miljoen passagiers इन लोगों के साथ उड़ान करते हैं। Cultuurtuin लान में कुछ दिन पहले पांच AK-47 geweeren बंदूक मिला है। ये अभी तक नहीं पता है कैसे वहाँ पर आए हैं, लेकिन खोजबीन से यह पता चला है, ये खबर बाहर आया है कि मुमकिन या ये यकीन के साथ कहा गया है कि यह wapens, यह हथियार जो है ये Nationaal Leger के डिपो से आए हैं। कुछ दिन पहले एक्स प्रेसिडेंट देसी बौतर्से के wapenkamer से जो हथियार, जो बंदूकें इत्यादि चोरी हुआ था, ये इसका हिस्सा है। ये zware wapens जो है, ये बंदूकें जो मिला है, इसके बारे में सरकार की तरफ से कोई ऑफिशियल ऐलान नहीं आए है, लेकिन सोशल मीडिया पर काफ़ी चर्चा इस बारे में हुआ है। यह सवाल भी किया गया है कि सरकार की तरफ से, Ministerie van Defensie की तरफ से इस बारे में अभी तक कोई बयान बाहर नहीं आए हैं।
मिनिस्टर डिफेंसी का कृष्णा मथुरा ये बताए है कि क्योंकि ये मामला खोजबीन हो रहा है और ओपनबार मिनिस्टेरी इस पर खोजबीन करता है तो इस पर दखल, इसमें दखल देना ठीक नहीं होगा। वैसे इसमें दखल देना भी नहीं चाहिए। समय ओपनबार मिनिस्टेरी को दिया गया है इस पर खोजबीन करने के वास्ते। और इसमें हम आपको बता दें कि पुलिस के लोग, पुलिसी ambtenaren और militaire politie जो है ओपनबार मिनिस्टेरी के साथ खोजबीन कर रहा है, इस इस ख़ास मामले पर काम कर रहा है और बाद में अगर कुछ बताने के लिए रहेगा तो ज़रूर जनता को इस बारे में बताया जाएगा। एक बहुत अफसोस के बात है कि इस साल के शुरुआत हुआ है brandweer के लिए काफ़ी काम था और यह है huisbranden, woningbranden के वास्ते। दो मकान इस साल के शुरुआत में जलकर खाक हो गए हैं। एक है मारीस्त्रात में और एक है फ्लामिंगो स्त्रात में। फ्लामिंगो स्त्रात का जो आग लगे है, यहाँ पर कोई घायल नहीं हुए हैं, लेकिन सबसे अफसोस की बात यह है कि मारीस्त्रात की आग में चल चार लोग चार लोग जलकर राख हो गए हैं, लोग जल गए हैं और आग में जल जाने से इन लोगों का देहांत यानी मृत्यु हो गई है। इसमें है बासठ साल के सोनिया बडाल और तीन बच्चे जो है पंद्रह साल के ज्योति प्रभु, दस साल के ईशा प्रभु और आठ साल के भारती प्रभु। पुलिस को अभी तक नहीं पता है, brandweer को अभी तक नहीं पता है ये आग जो लगे है क्या vuurwerk से कोई ताल्लुक है, vuurwerk के वजह से लगा है या कैसे लगा है, अभी तक पता नहीं है। यहाँ से इन परिवार को या ये परिवारों को जहाँ पर ये घटना घटी है, जिनको इतना दुख हुआ है, शोक संवेदना हम सब प्रस्तुत करते हैं। Vuurwerk slachtoffers के बारे में भी हम आपको बता दें। आपको पता है कि नए साल की शुरुआत लोग करते हैं और पुराने साल को अलविदा लोग कहते हैं vuurwerk आतिशबाजी के साथ। तो brandweer ये ऐलान किए हैं कि इस साल के वास्ते छः vuurwerk slachtoffers थे, छः लोग zes personen मतलब घायल हुए हैं vuurwerk आतिशबाजी से। इसमें से तीन लोग का कोई कसूरवार नहीं था, ये सब खुद vuurwerk नहीं जला रहे थे, लेकिन आसपास में मौजूद थे जब दूसरे लोग vuurwerk जला रहे थे और तीन लोग जो है ये सब vuurwerk खुद जला रहे थे और इसके वजह से घायल हुए हैं। Zes slachtoffers of vuurwerk, vuurwerk slachtoffers जो है noteer किया गया है इस बार नए और पुराने साल पर। Suriname देश का प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो है कारिकॉम का voorzitter बनेगा जुलाई के पहली तारीख को और यह है छः महीनों के वास्ते। ये हम आपको बता दें कि Suriname देश जो है gastland रहेगा 43ste reguliere vergadering.
Van de CARICOM staatshoofden en regeringsleiders जो जुलाई के चार तारीख से लेकर जुलाई के छः तारीख तक रहेगा। प्रेसिडेंट संतोखी जो है ये आने वाले 18 महीनों में और गहरा संबंध बनाएगा कराइबिस रेगियो के तरक्की से और गहरा संबंध रहेगा प्रेसिडेंट का कराइबिस रेगियो के यहाँ पर ontwikkeling जो रहेगा। यह भी हम आपको बता दें कि Suriname देश जो है ख़ास तौर पर गौर करने वाले हैं gender aangelegenheden, jeugd, sport और cultuur पर और साथ में कार्यक्रम जो है ख़ास गौर डालने वाले हैं klimaatverandering, regionale veiligheid, toerisme और voedselzekerheid पर। प्रेसिडेंट के मदद कर रहे हैं तैयारियां करने के वास्ते ये voorzitterschap जब वो लेंगे कार्यक्रम का, इसमें एक ख़ास कार्यक्रम कमेटी ठहराया गया है जिसमें Ministerie van Buitenlandse Zaken, kabinet van de president और कुछ विशेषज्ञ इंस्टेंसीज के लोग बैठक लेते हैं जो प्रेसिडेंट को इसमें मदद देगा और राय देगा। SZF verzekerden के वास्ते एक बुरा खबर है और वो ये है कि जनवरी के पहली तारीख इस साल 2022 से onderzoekingen जो लोग करवाना चाहते हैं या आपको एक verwijzing huisarts से मिला है, radio radiologie klinieken Hafheid Hofweg, Medisch Diagnostic Centrum MDC और मेडिलैब में जाकर poliklinische radiologie verrichtingen यानी खोजबीन के वास्ते तो आपको मदद नहीं मिलेगा, अपना कार्ड के साथ आपको पैसा भरना पड़ेगा। ये इसलिए हुआ है क्योंकि अभी तक तारीफन के बारे में लोग एक दूसरे से सहमत नहीं हुए हैं, सरकार और ये राडियोलॉजी से क्लिनिकन जो है सहमत नहीं हुए हैं, तो अभी तक ये जो तारीफन है तय नहीं हुआ है। सिर्फ MRI scans के वास्ते आप जा सकते हैं, इसके लिए पैसा भरने के ज़रूरी नहीं है, तो राडियोलॉजी क्लिनिकन में MRI scan के वास्ते आप जा सकते हैं। हम आपको ये बता दें कि SZF ये ऐलान किए है कि जो लोग जाएगा ये onderzoek के वास्ते अगर आपको पैसा भरना पड़ेगा, पैसा आप भरे हैं तो आपको एक kwitantie मिलेगा जिसके साथ आप SZF के पास जा सकते हैं restitutie के वास्ते अपना geldig SZF card के साथ और एक duidelijke gespecificeerd betaalbewijs जो है एक kwitantie bedrijfsstempel के साथ, इस पर bedrijfsstempel होना चाहिए। आपको जाना है SZF के पास और यहाँ पर पैसा आपको वापस दिया जाएगा जो आप भरे हैं onderzoek के वास्ते। Korpschef Roberto Prade जो है इनको ये खबर बाहर लाया गया था इस हफ्ता में पदवी से हटाया गया है, खारिज किया गया है। इस मामले के बारे में अब ऑफिशियल खबर बाहर आई है कि Korpschef Roberto Prade जो है ये अपना काम जारी करेगा जनवरी के 25 तारीख तक, 25 जनवरी तक उस पदवी पर वो रहेगा।
और हम आपको ये बता दें कि एक लेखक एक खत में वो सरकार को ये बताए है कि 25 तारीख जनवरी से वो अपना पदवी छोड़ देगा, छोड़ने वाले हैं। ये पता चला है कुछ खबरों से। इस मामले के बारे में Regeringsraadvergadering में बुध को बातचीत हुआ है। हम आपको ये भी बता दें कि जनवरी के 4 तारीख Korpschef प्राद और minister Kenneth Amoksi Justitie en Politie का एक दूसरे से इस मामले के बारे में बातचीत किए हैं और बीते हुए बुध को बातचीत हुआ है प्राद के साथ भी एक कुछ लोगों के साथ जो प्रेसिडेंट संतोखी के निर्देशन में वहाँ पर मौजूद थे। बातचीत के दौरान इसमें थे minister Amoksi Justitie en Politie का और minister Armand Achaibersing Financiën और प्लानिंग का। Korpschef जो है ये कहते हैं कि सरकार वो, वो पूरा मौका दे रहे हैं तमाम जो काम करना है करने के वास्ते। पेशतर प्रेसिडेंट संतोखी ये ऐलान कर चुके थे कि एक herevaluatie आएगा और reorganisatie आएगा कॉर्प्स के leiding में। तो ऐसा अब हो रहा है। ये भी हम ज़रूर बता दें कि मीडिया में और सोशल मीडिया पर ख़बर बाहर आई है कि अगर Korpschef वहाँ से चला जाएगा तो बागडोर कौन संभालेगा, ये कुर्सी खाली रहेगा। लेकिन सरकार ये ऐलान किए है कि एक मैनेजमेंट टीम ठहराया जाएगा। इसका मतलब ये है कि वो जगह वहाँ पर खाली नहीं रहेगा, एक मैनेजमेंट टीम ठहराया जाएगा यहाँ पर काम आगे संभालने के वास्ते, जब तक एक नया Korpschef का benoeming नहीं होगा। SZF का डायरेक्टर जो है अमर रंजीत सिंह, इसका इसको भी पदवी से हटाया गया है, खारिज किया गया। इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है verleng नहीं हुआ है। अक्टूबर के 5 तारीख 2020 से ये डायरेक्टर थे, algemeen directeur थे SZF Staatsziekenfonds का। यहाँ पर एक इंटरिम मैनेजमेंट टीम ठहराया जाएगा वहाँ पर कुछ दिनों के वास्ते बागडोर संभालने के वास्ते। और ये पता चला है कि ये इंटरिम मैनेजमेंट टीम का हिस्सा भी है एक्स SLM का डायरेक्टर राजेश राजकुमार और शिफारू गयादीन। ये इंटर इंटरिम मैनेजमेंट टीम में ये सब भी बैठक लेते हैं। ये जो बात जब बाहर आई है कि इनको पदवी से हटाया जाएगा रंजीत सिंह को, तो ये भी कुछ बातें, कुछ खुलासा किए हैं। ये कहे हैं कि इन पर इल्ज़ाम लगाया गया है मिसमैनेजमेंट का और बहुत से ऐसी बातें हैं, ये बिल्कुल सच नहीं है। और रंजीत सिंह ये कहते हैं कि बाकी के जो directieleden है ये सब भी कुछ ऐसे काम किए हैं जो कानून के ख़िलाफ़ है या जो गलत है। Minister अमर रामाधीन ये बताए हैं कि इस मामले के बारे में लोग खोजबीन कर रहे हैं, यह पूरा तौर से जांच जांच होगा और छानबीन करने के बाद ये फैसला आगे लिया जाएगा। अब तक बाकी के तीन directieleden जो है ये सब अपना काम जारी कर रहे हैं। Evaluatie के बाद फिर बताया जाएगा कि यहाँ पर आगे क्या होगा।
Begrotingsbehandeling DNA में टाल दिया गया है। आपको हम बता दें कि DNA का leiding जो है सुख को ये सब एक प्रेस कॉन्फ्रेंसी के ज़रिए जनता को jaarverslag पेश करने वाले थे, लेकिन ये जारी नहीं हुआ है क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन besmettingen जो है काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, ये दिन पे दिन और ज़्यादा हो रहा है। DNA का voorzitter Marinus Bee ये कहते हैं कि कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन के वजह से जो पार्लियामेंट का प्लानिंग था इसमें कुछ बदलाव आए हैं। DNA का एक एक्टिविटी जो था अकादेमी वीक 10 तारीख से लेकर जनवरी के 14 तारीख तक, ये भी अब टाल दिया गया है। कब जारी होगा अभी तक पता नहीं है। Begrotingsbehandeling मुमकिन लोग कोशिश कर रहे हैं फरवरी महीना से शुरुआत करने के वास्ते। पार्लियामेंट को अभी कुछ और समय की ज़रूरत है तैयारियां करने के लिए। वैसे हम आपको बता दें कि Meerjaren Ontwikkelingsplan का behandeling जो पिछले साल चल रहा था ये तो पास हो चुके हैं, goedkeur हो चुका है। पंचकर जो है इसके लिए रजामंदी दे चुके हैं। Assembleegebouw में काफ़ी besmettingen भी है, वहाँ का personnel जो है पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। लगभग 13 personeelsleden besmet हुए हैं और असेंबली जो है ये DNA gebouw जो है बंद है। Ontsmetting करने के बाद मुमकिन सोमवार से फिर दरवाज़ा वहाँ पर खोला जाएगा। ये कोविड besmettingen के बारे में जब हम बात करते हैं तो आपको ये बता दें कि इस हफ्ता ये खबर भी आई है कि मेरसोरख के पुलिस पोस्ट पर 6 सिपाही और एक schoonmaakster ये सब भी पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। और पुलिस ब्यूरो जो है Uitvlucht का, यहाँ पर भी कुछ पुलिस agenten सिपाही जो है पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। यहाँ पर ontsmetting के बाद बाकी के लोग जो है अपना काम जारी किए हैं। वैसे ये भी ज़रूर बता दें कि एक कमताई है क्योंकि बहुत से लोग काम पर नहीं आ सकते हैं कोविड के वजह से, तो बाकी के लोग जो इन लोगों को ज़्यादा काम है और काम पर काफ़ी दबाव है। ये जो पुलिस ब्यूरो से ontsmet किया गया है। कोविड का besmettingen आप सुन चुके हैं, cijfers आपको पता है दिन पे दिन और ज़्यादा होता है। कल सुख को 751 लोग पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। एक शख्स का देहांत, एक मरीज का देहांत घर पर हुआ है। 52% स्वैब्स जो लिया गया है इसमें 52% लोग पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं। यानी वारी महीना में 7 लोगों का देहांत अब तक हो चुके हैं कोविड से और totaal aantal doden Suriname देश में 1196 है। एक और बात हम आपको बता दें कि क्लिफ्टन लिंगा जो है ये SVM में नया डायरेक्टर डायरेक्टर ठहराया गया है मार्लोन ओस्टरलिंग के जगह पर। एक algemene vergadering van aandeelhouders जो सुख को लगाया गया है, यहाँ पर लिंगा जो है नया डायरेक्टर ठहराया गया है। लिंगा 2007 से यहाँ पर काम करती है। ओस्टरलिंग को ओस्टरलिंग 6 महीने तक वहाँ पर बागडोर संभाल रहे थे। ये सरकार जो है इनका कॉन्ट्रैक्ट एक बार verleng कर चुके थे, लेकिन और verlenging वो नहीं चाहते थे।
तो SWM ये बताई है कि लिंगा जो है इससे पहले hoofd था Afdeling Technische Diensten का, और जो watervoorziening है binnenland में जो पानी लगाया गया था इसमें इनका भी बड़ा हाथ था। तो SWM का नया डायरेक्टर ठहराया गया है क्लिफ्टन लिंगा, ये नया डायरेक्टर है SWM का। ये आखिरी खबर आज Saat Din में। शुक्रिया, नमस्कार और खुदा हाफिज़।